स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से अपने YouTube channel medicinereview में, जहां आप पाते हैं सभी दवाइयों का रिव्यू। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे melanocyl tablet के बारे में, जो कि स्किन पर होने वाले सफ़ेद दागों को ठीक करने के लिए काफ़ी अच्छी और जानी मानी टैबलेट है। तो दोस्तों आज हम इसी के बारे में सीखेंगे कि इसके क्या क्या यूजेज हैं और इसकी डोज और साइड इफ़ेक्ट क्या रहते हैं, और वीडियो के लास्ट में जानेंगे कि ऐसे कौन-कौन व्यक्ति हैं जो इस टेबलेट को नहीं ले सकते। तो इन्हीं सभी बातों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो अगर आप इस melanocyl tablet के बारे में पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों सबसे पहले बात अगर जो है melanocyl tablet की करें तो इसे जो है Franco Indian pharmaceuticals बनाती है और इसमें सिंगल क्वांटम जो है methoxsalen दिया होता है और ये आपको 40 गोली की स्ट्रिप एक सौ छब्बीस रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से आपको मिल जाती है। तो दोस्तों इसमें जो methoxsalen दिया होता है इसका इस्तेमाल अल्ट्रावायलेट ए इरेडिएशन के साथ किया जाता है, जहां यह त्वचा द्वारा बनाई जाने वाली कोशिकाओं की संख्या को कम करने का काम करता है। Methoxsalen सोरालेन प्रकाश संवेदनशील दवा जो पराबैंगनी प्रकाश को अवशोषित करता है और पराबैंगनी विकिरण की तरह काम करता है नामक दवाओं के समूह से संबंध रखता है। यह उस तरीके से संशोधित करता है जिस तरह से त्वचा कोशिकाओं को अल्ट्रावायलेट लाइट ए विकिरण प्राप्त करता है। इस तरह से यह रोग को दूर करता है। तो दोस्तों आप जानते हैं इसके यूजेज के बारे में कि इस टेबलेट का प्रयोग जो है किन-किन कंडीशन को ठीक करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों इस टेबलेट का मुख्यतः उपयोग जो है vitiligo के उपचार में किया जाता है। vitiligo जिसे सामान्य भाषा में हम सफ़ेद चकत्ते कहते हैं। इस बीमारी में व्यक्ति की स्किन का पिगमेंटेशन हट जाता है, मतलब वहाँ से कलर हट जाता है और वहाँ पर सफ़ेद दाग हो जाते हैं। ये दाग आपको शरीर में कहीं पर भी हो सकते हैं, कान पर, आंखों की पलकों के नीचे, होठ पर, पेट पर, छाती पर, कहीं पर भी दाग हो सकते हैं। और दोस्तों vitiligo की शुरुआत उस स्किन पर होती है जो डायरेक्ट सनलाइट के कांटेक्ट में होती है। तो इस vitiligo के उपचार के लिए यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है।
इसके अलावा दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति को जो है एक्जिमा की समस्या है तब भी यह टेबलेट दी जाती है। तो दोस्तों, एक्जिमा की समस्या किसी भी व्यक्ति को हो सकती है, क्योंकि हम सभी को काम की वजह से घर से बाहर रहना पड़ता है और उस दौरान हमें सूरज की तेज़ धूप में भी रहना पड़ता है, जिस कारण व्यक्ति को त्वचा पर खुजली होना, त्वचा का रूखा पड़ना, त्वचा पर लाल धब्बों का पड़ना, मोटी पपड़ीदार त्वचा का होना और त्वचा पर निशान का पड़ना जैसी समस्याएँ हो जाती हैं। तो इस एक्जिमा को सही करने के लिए भी यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। इसके अलावा दोस्तों, सोरासिस नाम की बीमारी है, इसमें भी इस टेबलेट का उपयोग लिया जाता है। लेकिन जब सोरासिस सीवियर कंडीशन में होता है तब इस टेबलेट का प्रयोग लिया जाता है। दोस्तों, सोरासिस भी त्वचा से जुड़ी एक बीमारी है। इस रोग में त्वचा के ऊपर लाल धब्बे या पपड़ी सी बन जाती है और उस पपड़ी में खुजली होती है। इस रोग में त्वचा पर कोशिकाएँ तेजी से जमा होने लगती हैं। सफ़ेद रक्त कोशिकाओं की कमी होने के कारण त्वचा की परत सामान्य से अधिक तेजी से बनने लगती है, जिसमें घाव बन जाता है। तो इस सोरासिस को ठीक करने के लिए भी यह टेबलेट डॉक्टर द्वारा दी जाती है। तो दोस्तों, ये थे इसके कुछ यूजेज। हो सकता है ये जो मैंने यूज बताए, इन यूजेज के अलावा भी डॉक्टर अपने अनुभव के हिसाब से किसी और बीमारी को ठीक करने के लिए इस टेबलेट का प्रयोग करें। तो यूज जानने के बाद अब जानते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में कि इस टेबलेट को लेने से क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं अगर किसी व्यक्ति को होते हैं तो। तो इसके साइड इफेक्ट जो है, खुजली या जलन होना, त्वचा का लाल होना, त्वचा पर दाने या छाले होना, स्किन का कलर गहरा होना, ब्लड प्रेशर का कम होना, उल्टी होना जैसी समस्याएँ हो सकती हैं। ये या इसके अलावा भी अगर आपको कोई अनवांटेड इफेक्ट दिखाई देता है तो इस टेबलेट को लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर की सलाह लें, जहां से आपको फर्दर ट्रीटमेंट दिया जा सके। तो दोस्तों, अब जानते हैं इसकी डोज के बारे में कि इसकी डोज जो है डॉक्टर द्वारा कितनी मात्रा में दी जाती है। तो दोस्तों, इसकी जो डोज है वो मरीज़ के वजन के अनुसार दी जाती है। तो अगर किसी व्यक्ति का वजन जो है 30 किलो है तो उसे 10 एम जी की टेबलेट दी जाएगी। यदि किसी व्यक्ति का वजन 30 किलो से लगाकर 50 किलो तक है तो उसे 20 एम जी की टेबलेट दी जाएगी। इसी तरह वजन के अनुसार इसकी डोज दी जाती है। इसकी डोज के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप अपने डॉक्टर की सलाह भी ले सकते हैं। और दोस्तों, जब इस टेबलेट को मरीज़ के देने की शुरुआत करते हैं तो जब भी ये टेबलेट दी जाती है तो उसके एक या डेढ़ घंटे बाद आपको कम से कम पंद्रह मिनट तक धूप में बैठने की सलाह दी जाती है। और जब इस टेबलेट को लेते हुए कुछ दिन हो जाते हैं तो मरीज़ को एक दिन छोड़कर धूप में बैठने की सलाह दी जाती है और इस मरीज़ को कम से कम तीस मिनट तक धूप में बैठने की सलाह दी जाती है। तो दोस्तों अब वीडियो के लास्ट में जानते हैं कि कौन-कौन ऐसे व्यक्ति हैं जो इस टेबलेट को नहीं ले सकते हैं। तो अगर किसी व्यक्ति को जो है स्किन का कैंसर है तो उसे यह टेबलेट नहीं लेनी चाहिए। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति को लीवर या हृदय से जुड़ी कोई बीमारी है तो उसे भी यह टेबलेट नहीं लेनी चाहिए। साथ ही अगर कोई प्रेग्नेंट वुमेन है तो उसे ये टेबलेट बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेनी चाहिए। साथ ही दोस्तों इस टेबलेट को लेने के बाद जब भी आप धूप में बैठें तो अपनी आंखों और होठों को किसी कपड़े से ज़रूर ढक लें। तो दोस्तों ये था हमारा melanocyl tablet का रिव्यू। अगर आप इससे जुड़ी और भी कोई जानकारी चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो thanks friends and Vande Mataram.